नमस्कार दोस्तों, हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, व्यापम का आज एक पेपर था और वो पेपर दोस्तों आउट हो गया, लीक हो गया और फ्रेंड इस कारण से उस पेपर को जो है रद्द कर दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना। हमारे देश में और दोस्तों साथ में राज्य में बहुत ही बड़ी समस्या एक हो गई है, वो है paper लीक होना या पेपर आउट होना। इससे दोस्तों सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं और सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ता है पूरा का पूरा दोस्तों जो स्टूडेंट गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उन पर जो है प्रभाव पड़ता है। दोस्तों आज जो है सात फरवरी को MP का staff nurse का जो है पेपर था और ये पेपर दोस्तों लीक हो गया और इस कारण से दोस्तों MP सरकार ने फैसला लिया है कि ये पेपर जो है रद्द किया जाता है, ये पेपर जो है रद्द किया जाता है। यानी कि दोस्तों पेपर तो हो गया था लेकिन दोस्तों ये paper लीक हो गया और पेपर को जो है रद्द कर दिया गया है। दोस्तों paper लीक एक बहुत ही बड़ी समस्या जो है बन गई है, चाहे राजस्थान हो, चाहे गुजरात हो या जम्मू कश्मीर हो या फिर उत्तराखंड हो या फिर मध्य प्रदेश हो। paper लीक एक बहुत ही बड़ी समस्या जो है बन गई है। MP का staff nurse का पेपर था सात फरवरी को और ये पेपर जो है लीक हो गया, इस कारण से ये पेपर जो है शासन द्वारा रद्द कर दिया गया है। दोस्तों केंद्र सरकार को बहुत ही सख्त कुछ कानून जो है इसके खिलाफ जो है बनाना चाहिए, साथ में राज्यों में भी जो है इसके खिलाफ जो है कानून बना, बहुत ही कड़े कानून बनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी। ये व्यापम का ये पेपर था, MP व्यापम का और staff nurse का ये सात फरवरी को ही पेपर था, यानी कि आज ही पेपर था। ये पेपर जो है लीक हो गया और इस कारण से जो है इस पेपर को जो है कैंसिल कर दिया गया है। तो।